Hi guys, welcome on my channel. बहुत बहुत स्वागत है। सुबह का वक्त है, जस्ट मैं अपने वर्कआउट करके ही मैं मैंने फिनिश किया है और अब मैं अपना एनर्जी ड्रिंक पीने जा रही हूँ। लेकिन उससे पहले आज मैंने जिस टॉपिक के ऊपर बहुत सारी बातें की या समझा उसे, तो मैं चाहती हूँ कि उसे मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। और दोस्तों, हम ये सोचते हैं कि हमारा फैट क्यों बढ़ता है, हम मोटे होते जा रहे हैं, हम बहुत कम खाते हैं, हम फिर भी मोटे हो रहे हैं। कई लोगों का ये सवाल होता है, या फिर कोई सोचता है कि आ, मैं जो जो भी चीज़ें न्यूट्रिशन फूड हम ले रहे थे उस न्यूट्रिशन फूड को हमने बंद कर दिया है, फिर भी मेरा अब वज़न बढ़ने लग गया है, तो क्यों ऐसा होता है? दोस्तों, मैंने पहले ही आपसे कहा था कि जब भी आप कोई चीज़ करते हैं तो उसके पीछे आपका एक गुरु या गाइड होना चाहिए, कोच होना चाहिए। तो जब भी आप कुछ करें तो कोच के अंडर में जाके करें या गाइड किसी से लें, गाइडेंस लें, उसके बाद इसे करें। सो आज हम इसी चीज़ को आपके साथ शेयर करने वाले हैं कि हम न्यूट्रिशंस, किसी भी चीज़ का न्यूट्रिशन हो, किसी भी तरह का शेक हो, हम पूरी ज़िंदगी नहीं ले सकते, लेकिन हम उसे बंद करने के बाद कैसे अपने आप को मेंटेन रखेंगे ये हम कर सकते हैं। और और हमें ये समझना होगा कि आ, कैसे हमें खाना है और कितना खाना है। अब हमें कार्ब से फैट लेना है, कार्ब से कैलोरीज लेनी है, फैट से लेना है, प्रोटीन से लेना है, या हमें किस तरह से अपना खाना मैनेज करना है, खाने की चीज़ों को मैनेज करना है, और कैसे हमें अपनी डेली रूटीन को आगे जाके मैनेज करना है ताकि जो वेट हमने कम किया है, जो फैट हमने बॉडी से कम किया है, वो इंक्रीज ना हो, वो बढ़े ना। उसके लिए हमें डीप जाके कॉन्सेप्ट को समझना होगा और अगर हमने इस चीज़ को समझ लिया तो हम अपने बॉडी से फैट हटा सकेंगे और बॉडी पर आने नहीं देंगे। तो चलिए, क्योंकि ज़्यादातर ज़्यादा समय तक ना आप जिम कर सकते हैं, ज़्यादा समय तक ना आप किसी न्यूट्रिशन फूड को ले सकते हैं, ज़्यादा समय तक हमें सिर्फ एक नॉर्मल रूटीन रखनी होती है। थोड़ा बहुत हम योगा कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, और सबसे ज़्यादा अगर हम कुछ कर सकते हैं तो वो है हमारा खाना मेंटेन। खाने का वो वो खाना जो हम डेली रूटीन लाइफ में खाते हैं उसे हम कैसे मेंटेन करेंगे, इसी टॉपिक पर आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ। तो मेरा जो व्लॉग है शुरू हो चुका है और अभी मैं एक्सरसाइज करके ही उठी हूँ, तो क्यों ना आज हम इसी टॉपिक पर बात करें कि हम अपनी खाने के डेली रूटीन को कैलोरीज में कैसे मेंटेन करें, हम कैलोरीज कहाँ से लें जो हमारे बॉडी में फैट के रूप में ना बदल जाए। तो चलिए अपने जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी राय जान लेते हैं। और अगर वीडियो दोस्तों पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, और कोई इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा। अगर आप प्रोडक्ट्स के साथ जुड़ना चाहते हैं, मेंबर बनना चाहते हैं तो भी हमें आप कमेंट कर सकते हैं। और हमारे साथ मेंबर बनेंगे तो आपको एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आप अपना वजन भी कम कर पाएंगे और आपको फर्दर आगे तक का एक डेली रूटीन कैसे आपको मेंटेन करना वो भी गाइडेंस मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये video।
All yours. Very good morning.
Thank you ma'am. Good morning everyone. आप सभी ने बहुत अच्छा वर्कआउट किया और मॉर्निंग में वर्कआउट करके आपने अलग, जिसने पूरा फुल नेक्स्ट डे वर्कआउट किया है उसने अपने लगभग दो सौ कैलोरी लगभग उसने बर्न की है। तो कैलोरी बर्न करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो भी हम खाना खाते हैं उससे हमें एक एनर्जी मिलती है और एनर्जी जो होती है उसे हम कैलोरी फॉर्म में उसको मेजर करते हैं। जैसे कि हम कुछ भी मेजर करते हैं, अगर हमें कोई वेट मेजर करना है तो उसके लिए ग्राम और किलोग्राम होता है, और अगर हम किसी डिस्टेंस को मेजर करते हैं तो उसके लिए मीटर, सेंटीमीटर या किलोमीटर होते हैं। इसी तरह से जो पावर हम बॉडी को चलाती है, जो जिस पावर से हम लोग काम करते हैं उस पावर को मेजर करने के लिए हम लोग कैलोरी को एक यूनिट मानते हैं। तो उस के अकॉर्डिंग आपने जो वर्कआउट किया लगभग आपने दो सौ कैलोरी यहाँ पे लगभग आपने अपनी बर्न की है। तो कैलोरी की हम बात करने वाले हैं क्योंकि कैलोरी को ही अगर आपने मैनेज कर लिया तो आप अपनी लाइफ को लाइफ टाइम फिट रख पाने में बहुत आपको आसान हो जाएगा। तो कैलोरी क्या है, जो बताया अभी आपको मैंने कि जो हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है, जो हमारी बॉडी को एनर्जी चाहिए, उस एनर्जी को मेजर करने के लिए एक यूनिट है कैलोरी। अब ये कैलोरी हमको जो हम फूड लेते हैं उस फूड से हमें कैलोरी मिलती है, और जितना भी हम फूड लेते हैं उस सभी फूड से हमें कैलोरी नहीं मिलती। उसमें जितने आपके न्यूट्रिशन होते हैं उसमें से केवल तीन प्रकार के जो न्यूट्रिशन होते हैं उन्हीं से हमें कैलोरी मिलती है, जैसे कि आपका कार्बोहाइड्रेट्स, आपका प्रोटीन और आपका फैट। बाकी मल्टीविटामिन्स और मिनरल्स होते हैं, फाइबर होता है, आप और जो प्रोटीन लेते हैं इससे मिलती है कैलोरी, बट जो फाइबर होता है या वाटर इंटेक करते हैं या विटामिन होते हैं उनसे कैलोरी नहीं मिलती, बट आपकी बॉडी को वो सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पे कैलोरी आपको तीन प्रकार से मिलती है, कार्बोहाइड्रेट से, प्रोटीन से और फैट से। अब जितनी आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट है कैलोरी की, उसकी अगर हम बात करें तो एक नॉर्मल मेल की अगर बात करें तो नॉर्मल मेल को पर डे तेईस सौ कैलोरी की रिक्वायरमेंट रहती है उसके नियर अबाउट। और अगर हम फीमेल की बात करें तो उन्हें उन्नीस सौ कैलोरी के लगभग आप उसकी रिक्वायरमेंट रहती है। तो अगर इससे ज़्यादा आप कैलोरी इंटेक करते हैं तो वो कैलोरी आपकी बॉडी में स्टोर हो जाती है, वो एज ए फैट के रूप में स्टोर होने लगती है और आप जो है फैटी के रूप में जाने लगते हैं। तो यहाँ पे जितनी कैलोरी ले रहे हैं उसका बैलेंस होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी जो कैलोरी जो हम खाना खा रहे हैं उससे कैलोरी मिल रही है, लेकिन वो कैलोरी हम किस सोर्स से ले रहे हैं, और जैसे बताया हमने तीन प्रकार से हमें कैलोरी मिलती है, तो उसमें एक बैलेंस होना चाहिए, उसकी एक रेशियो होनी चाहिए कि जो हम कैलोरी ले रहे हैं कार्ब से, तो उसका रेशियो जितने हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट का फोर्टी परसेंट जो कैलोरी होती है वो हमें कार्बोहाइड्रेट से लेनी चाहिए। इसके अलावा जो और जो रिक्वायरमेंट हमारी है थर्टी परसेंट की रिक्वायरमेंट है वो हमारी प्रोटीन से होनी चाहिए, और बाकी का जो थर्टी परसेंट बचा वो हमारी फैट से रिक्वायरमेंट पूरी होनी चाहिए, क्योंकि हमारी बॉडी को हर प्रकार का न्यूट्रिशन रिक्वायर है, फैट भी रिक्वायर है, बट वो अच्छे वाला फैट लें तो ज़्यादा बेटर रहता है। इसी प्रकार से कार्ब्स की भी कैटेगरी होती है, तो जिस कैटेगरी से आप लेते हैं उसका उस हिसाब से उसमें कैलोरी मिलती है और वो बेनिफिट देता है। तो यहाँ हम बात कर रहे थे कि जो आपका कैलोरी इंटेक है वो किस रेशियो में होना चाहिए। कैलोरी को मैनेज करने के लिए जैसे कि जो लोग बहुत ज़्यादा कार्ब्स लेते हैं और कार्ब्स से कैलोरी ज़्यादा लेते हैं और प्रोटीन इंटेक कम करते हैं, और उससे क्या प्रॉब्लम होती है कि जो आपने कैलोरी कार्ब्स ली तो वो कैलोरी जो कार्ब्स लेते हैं वो जल्दी जल्दी आपकी फास्ट जो होता है वो उसका एनर्जी में कन्वर्ट होती है, और जो बॉडी की रिक्वायरमेंट टाइम इतनी नहीं होती है, बॉडी रिक्वायरमेंट कम है और वो फास्ट कैलोरी में कन्वर्ट हो गई हो जाती है। तो जो आपने फूड इंटेक किया वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हुआ, कन्वर्ट होकर आप ब्लड में पहुंचा और वहां से पहुंच के वो सेल्स में पहुंचता है, और जो सेल्स होते हैं वहां पर उसको एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। तो जब वो कन्वर्ट करते हैं तो उससे आपको एनर्जी मिलती है और वो आप बढ़िया आप उसमें काम करते हैं। अगर उस टाइम पे जब आप आ, काम कर रहे होते हैं तो कैलोरी वो बहुत फास्ट बन रही होती है, तो वहां पर जब जो बॉडी की जो सेल्स हैं वो कैलोरी को बनाने का काम करते हैं, एनर्जी बनाने का काम करते हैं। जब जितनी हम बॉडी रिक्वायरमेंट होती है अगर उसी हिसाब से कैलोरी आप इंटेक कर रहे हैं, उसी हिसाब से आप कैलोरी इंटेक लेते हैं तो, तो सही है। अगर एक्स्ट्रा कैलोरी आप उस टाइम लेते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि जो कार्ब्स लेते हैं तो वो बहुत जल्दी ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है, जैसे कि हम हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला फूड भी कह सकते हैं, तो वो बहुत फास्ट ग्लूकोज बनाएगा, लेकिन हमारे बॉडी को उस टाइम पे वहां पर कैलोरी की रिक्वायरमेंट कम है, तो जो हमारे सेल्स हैं वो एनर्जी में से कम कन्वर्ट करेंगे, और जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज आ रहा है वो आपका बॉडी में स्टोर लगेगा, क्योंकि वहाँ बॉडी को सेल्स को रिक्वायरमेंट नहीं है उसकी, तो वो स्टोर लगता है एज ए फैट के रूप में। जो एक्स्ट्रा कैलोरी होती है वो फैट के रूप में हमारी बॉडी में स्टोर लगती है। तो जितना हम लोग खाते हैं अगर उसको पूरा बर्न नहीं करते, जितनी कैलोरी हम इंटेक करते हैं उसको अगर पूरा हम बर्न नहीं करते हैं तो वो हमारी बॉडी के अंदर एज ए फैट के रूप में कन्वर्ट होकर स्टोर होने लगती है। तो इसलिए जो हम इंटेक करते हैं उसको मैनेज करना चाहिए कि कितना कैलोरी हम लोग ले रहे हैं। अगर हम बात करें किस चीज़ में कितनी कैलोरी होती है, इसको हम समझें ताकि आपको मैनेज करने में थोड़ा सा आसानी हो जाए। अगर हम एक नॉर्मल चपाती खाते हैं तो उस चपाती से आपको अस्सी कैलोरी मिलती है। अगर यह हम बात करें कि एक कटोरी अगर दाल लेते हैं तो उसमें लगभग आपको पैंतीस से चालीस कैलोरी तक मिलती है। ऐसे ही अगर हम फ्रूट में बात करें तो जैसे आपने एप्पल लिया तो एक नॉर्मल एप्पल अगर दो सौ ग्राम का एप्पल है तो उससे आपको पचास कैलोरी मिलेगी। इस तरह से अगर हम एक जैसे इसलिए आपको जो स्वीट्स होते हैं, जो मिठाई होती है, उसमें शुगर में ज़्यादा कैलोरी होती है। और जब आप इस प्रकार का खाना लेते हैं जिसमें हाई कैलोरी होती है तो क्या होता है कि जब आप उसको इंटेक कर रहे होते हैं तो आपका जो स्टमक होता है, जब भी आप कुछ भी चीज़ खाते हैं तो उसमें जो आपको फुलफिलनेस देता है उसके लिए एक लेप्टिन हार्मोन्स होता है। जब आप खाना खाते हैं उसमें आपको एक लेप्टिन हार्मोन्स होता है जो कि हमको फुलफिलनेस देता है कि हाँ आपने जो खाना खाया वो आप सफिशिएंट हो गया, अब आप खाना आगे नहीं खाना है। लेकिन जब आप हाई कैलोरी वाला फूड लेते हैं, जैसे कि आपने जो है मिठाई ली, तो उसमें हाई कैलोरी होती है और वो कम मात्रा में अधिक कैलोरी उसके अंदर होती है। तो जब आप उसको इंटेक करना शुरू करते हैं तो जो लेप्टिन जो हार्मोन्स है उसे प्रोड्यूस होने में टाइम लगता है और जब तक वो आपको फुलफिलनेस की फीलिंग देगा तब तक आप काफी सारी कैलोरी जो है वो इंटेक कर चुके होते हैं। तो इसलिए आपको मना किया जाता है कि आप जो हाई कैलोरी वाला जो फूड है वो इंटेक ना करें। वहां पे अपने आप को एजुकेट करने की जरूरत है, क्योंकि माइंड को पहले से अगर आप रखेंगे कि ये जो हम इंटेक कर रहे हैं ये जो फूड है हाई कैलोरी वाला फूड है, इसकी आपको पहचान आपके जो कोचेस हैं उसने बताया भी होगा, आपको पहचान करनी है जिसमें शुगर ज्यादा है या जिसमें बहुत ज्यादा कार्ब्स होते हैं तो वो हाई कैलोरी वाले फूड हैं। जिस फैट ज्यादा होता है वो हाई कैलोरी वाला फूड है। जैसे कि अगर सौ ग्राम आप फैट लेते हैं तो उसमें एक हजार कैलोरी मिलती है। तो इस प्रकार से ऐसे फूड को आपको अवॉइड करना है जिसमें हाई कैलोरी होती है, क्योंकि कम अमाउंट में ज्यादा कैलोरी उसमें होती है। और जब तक आप उसको इंटेक करने स्टार्ट करते हैं और आपका जो स्टोमक है उसके अंदर जब तक फुलफिलनेस की फीलिंग आएगी, जब तक वो माइंड को मैसेज भेजेगा कि अब और नहीं खाना है, काफी खा चुके हैं, तब तक वो बहुत अधिक मात्रा में आप लोग कैलोरी इंटेक कर चुके होते हैं। और उस समय जो अधिक कैलोरी ले लेते हैं और बॉडी की रिक्वायरमेंट कैलोरी होती नहीं है, जिसकी वजह से आपकी जो है अधिक बॉडी के अंदर कैलोरी चल जाती है और जो एक्स्ट्रा कैलोरी जाती है वो बॉडी में हमारे स्टोर होने लगती है। दूसरे जैसे जैसे एज बढ़ने लगती है वैसे वैसे हमारे बॉडी का मेटाबॉलिज्म स्लो होने लगता है।
और क्योंकि बर्न जो होगी हमारी कैलोरी कम होती है और इंटेक हम ज़्यादा करते हैं, तो इसलिए जो हमारी बॉडी के अंदर जो फैट है वो बढ़ने लगता है। जो कैलोरी हम इंटेक कर रहे हैं वो बॉडी के अंदर स्टोर होना शुरू हो जाती है और हम जो ओवर वेट की ओर जाने लगते हैं। जो एक्स्ट्रा कैलोरी होती है वो फैट के रूप में जैसे हमारा लीवर होता है, तो जो भी हमारे बॉडी के अंदर आगे जाता है तो वो हमारा लीवर ही उसको आगे ट्रांसफर करता है। कुछ भी चीज़ अगर हम खाते हैं तो उसका जितने न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो लीवर के थ्रू आगे बढ़ते हैं। अगर आपने अधिक कैलोरी इंटेक करी तो वो जो जितनी उसके बॉडी रिक्वायरमेंट थी उसने आगे उसको भेज दिया। जो एक्स्ट्रा कैलोरी है, एक्स्ट्रा जो ग्लूकोज है, उसको वो फैट में कन्वर्ट करके वो अपने जो है आसपास स्टोर कर लेता है। और आपके जो वेसल्स हैं, मसल्स हैं, उनके अंदर स्टोर लगता है, आपके सेल्स के अंदर स्टोर लगता है, और आपके जो जितने ऑर्गन्स आपके हैं उसके आसपास जो है वो आपका स्टोर लगता है, जैसे कि हम विसरल फैट के रूप में जानते हैं। तो विसरल फैट आपका बढ़ बढ़ने लगता है बॉडी के अंदर, आपके ऑर्गन्स के आसपास वो फैट बढ़ने लगता है, जिसकी वजह से आपके जो ऑर्गन्स हैं उनमें चले आने लगता है और वो अपना जो फंक्शन है वो प्रॉपर नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से आपको जो बॉडी के और चैलेंज बढ़ने लगते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि जैसे एज बढ़ने लगती है वैसे वैसे हमें अपनी कैलोरी को मैनेज करना और ज़्यादा सीखना इंपॉर्टेंट होता है। बचपन में तो बहुत सारा कुछ भी खा लेते हैं, सब कुछ हजम हो जाता है, क्योंकि वो इतना एक्टिविटी बच्चा करता है, इतना एक्टिव रहता है कि सारी चीज़ें उसको जो भी कैलोरी वो लेता है वो सब बंद कर लेता है, मैनेज कर लेता है, कुछ भी खाएगा सब कुछ उसका कैश हो जाता है। लेकिन जैसे एज बढ़ने लगती है वैसे हमारा मेटाबॉलिज्म होता है वो स्लो लगता है, हमारी बॉडी की जो कैलोरी की जो इंटेक पावर है वो घटने लगती है। और उसका कारण भी है क्योंकि जैसे जैसे हम एज बढ़ने लगती है अपने आप को हम बड़ा मानने लगते हैं और जो छोटे छोटे मूवमेंट होते हैं वो हम कम कर देते हैं। जैसे कि मान लिया हम बैठे हुए हैं और कोई दरवाजे में बेल बजाता है तो हम घर में जो बच्चे होते हैं उनको भेजते हैं, जाओ बेटा देखो कौन है, खुद नहीं जाते, खाली बैठे हैं आप खुद नहीं जाएंगे। अगर यहाँ पे हम अपनी थोड़ी छोटी छोटी हैबिट्स हैं अगर उनको हम थोड़ा चेंज कर लें, जैसे हमने खाना खाया तो खाना खा के जो बर्तन होते हैं वो वहीं छोड़ दिए हमने टेबल पे, अगर उसको उठा के हम खुद से किचन में रख के आने लगे, छोटी छोटी बातें हैं, अगर इस ऐसा करने लगे तो जो हमारे जो बॉडी का मूवमेंट है वो अधिक होगा। अधिक से अधिक हम कोशिश करें अपने बॉडी को मूवमेंट करने की, तो जैसे जैसे हम मूवमेंट ज़्यादा करेंगे तो कैलोरी हमारी बर्न होगी। तो जब कैलोरी बर्न होगी तो उसको मैनेज करना भी हमारे लिए ईजी हो जाएगा। तो इसलिए क्योंकि हम बॉडी का मूवमेंट जैसे एज बढ़ने लगती है कम करने लगते हैं और अपने आप को रेस्टिंग में ज़्यादा लाने लगते हैं, कंफर्ट लाइफ ज़्यादा जीने लगते हैं, इसकी वजह से जो हमारा मेटाबॉलिज्म है वो स्लो होने लगता है और हमारी जो कैपेसिटी होती है कैलोरी को बर्न करने की वो धीरे धीरे कम होने लगती है। और खाना हम प्रॉपर उतना ही खाते हैं या टेस्ट के चक्कर में खाना ज़्यादा खाते हैं। जब खाली बैठे रहते हैं तो खाना और भी ज़्यादा खाने लगते हैं, क्योंकि खाली टाइम पास के लिए वो खाना ही खाते हैं। तो इस तरह से कैलोरी जब ज़्यादा इंटेक करेंगे तो वो ज़्यादा बॉडी के अंदर स्टोर होगी और हम जो है ओवरवेट की ओर बढ़ेंगे। तो यहाँ पे जो मैंने कुछ बताया कि जो किसी फूड में कितनी कैलोरी होती है, मीठे में कैलोरी ज़्यादा होती है, फैट वाले में कैलोरी ज़्यादा होती है, और आपको इसको आपको अवॉइड करके करते हुए अपनी कैलोरी को मैनेज मैनेज करना है। जो आपके कोचेस हैं, आपने उनको सुना होगा, आपने जो कोचेस हैं उन्होंने उन्होंने आपको बताया होगा कि किस प्रकार आपको क्या डाइट लेना है, किस प्रकार से आपको क्या खाना है, उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी कैलोरी को मैनेज करना है। इसके अलावा आप खुद से भी सर्च कर सकते हैं और अपने कोचेस से डिस्कस कर सकते हैं। इतना तो खैर सबको थोड़ा थोड़ा मालूम होता भी है कि, कि कौन सा खाना हैवी है, कौन सा खाना लाइट है। जैसे कि थोड़ा फिर मैं बता दूं तो जो आपके ग्रीन वेजिटेबल होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, उसमें अच्छे कार्ब्स होते हैं और उसमें मल्टीविटामिन्स और होते हैं, मिनरल्स होते हैं, जो कि आपकी बॉडी की जो ऑर्गन्स हैं उनको रिक्वायर है। क्योंकि खाली कैलोरी नहीं चाहिए, इसके अलावा बहुत कुछ चाहिए। जैसे कि एक इंजन होता है, उस इंजन को स्मूथली रन कराने के लिए केवल पेट्रोल ही नहीं चाहिए होता है, उसके साथ साथ उसमें नीचे मोबिल ऑयल भी चाहिए होता है। तो उसी प्रकार से आपको अपने फूड में हर चीज़ का बैलेंस रखना है ताकि आपको विटामिन मिनरल्स भी मिलते रहें, ताकि आपके जो ऑर्गन्स हैं उनकी जो रिक्वायरमेंट है उनको स्मूथली रन कराने के लिए जो और भी चीज़ चाहिए वो भी आपकी प्रॉपर मिलती रहे। तो आप जो डाइट लेते हैं उस डाइट के अंदर न केवल कैलोरी हो, बाकी और चीज़ भी होनी चाहिए। पूरा एक बैलेंस डाइट आपको लेनी चाहिए, जिसकी वजह से आप फुलफिलनेस फील करें, आप जो है अधिक से अधिक उसमें कैलोरी फिर ना ले पाएँ और जितनी रिक्वायरमेंट आपकी कैलोरी की है उतनी कैलोरी आप ले पाएँ और आप अपने आप को फिट रख पाएँ। तो जितनी आपकी बॉडी रिक्वायरमेंट है ये आपके कोचेस से आप डिस्कस करेंगे कि कितनी आपको कैलोरी रिक्वायरमेंट है, कितनी बॉडी की आपकी ज़रूरत है, क्योंकि हर बॉडी की रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है एज के अकॉर्डिंग और उनके वर्क के अकॉर्डिंग और उनके हाइट और उनकी सबके अकॉर्डिंग होती है। तो अपने कोच से इस बारे में डिस्कस कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं कि हमें कितनी कैलोरी चाहिए, कितना हमें इंटेक करना है और उसको किस प्रकार के फूड से हम उसको मैनेज कर सकते हैं। तो इस प्रकार के इंफॉर्मेशन आप रखेंगे और अपने कोच के टच में रहेंगे, जो भी आप इंटेक करते हैं उसके मैनेज करने का तरीका जानेंगे, सीखेंगे और अपनी बॉडी को मूवमेंट रखेंगे। जितना अधिक से अधिक आप अपनी बॉडी को मूव कराएंगे उतना ज़्यादा कैलोरी आप बर्न कर पाएंगे और, और जो भी इंटेक करेंगे आप फिर कुछ भी हर चीज़ का आप एंजॉय कर सकते हैं। कुछ भी आप खाएंगे तो आपको उसको आप एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि जो आपने इंटेक किया उस कैलोरी को आपने बर्न भी कर रहे हैं। तो जो इसको ये करना है कि एक्स्ट्रा कैलोरी हमें बॉडी में हमको स्टोर नहीं होने देना है, जितना हम कैलोरी लेते हैं उसे हम बर्न करते रहेंगे तो हर चीज़ का एंजॉय कर सकते हैं। एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, जैसे कि मैंने बताया था कि एक लेप्टिन नाम का जो हार्मोन होता है वो हमारे फुलफिलनेस देता है। तो जैसे आपने कोई मीठा खाना की आप मन इच्छा हो रही है तो मीठा जब खाते हैं तो उसको बहुत स्लो पर खाइए, धीरे धीरे खाइए। मान लिया आप गुलाब जामुन खा रहे हैं तो एक लिया आपने तो उसको आपने एक बाइट लिया, तो उसको फिर आप थोड़ी देर रुक जाइए वहाँ पे, कोशिश करिए कि आपको वहाँ पर टाइम स्पेंड करना है, फिर उसका थोड़ा बहुत लीजिए आप। तो ऐसा करेंगे तो क्या होगा कि जो आपका जो आपके लेप्टिन हार्मोन्स है वो, वो उसको प्रोड्यूस होने टाइम लगता है। तो जब आप इंटेक करने में टाइम लेंगे तो वो प्रोड्यूस तब तक हो चुका होगा और आपको एक पीस में ही आपको फुलफिलनेस वहां पर आ जाएगी। तो उस पर आप चार पांच फिर नहीं जाएंगे आप। तो इस प्रकार के आप जो हाई कलर वाले फूड हैं उसको लेते हुए थोड़ा इसका थोड़ा ध्यान रखेंगे कि समय आप जा लीजिए इसको इंटेक करते हुए, तो वहां पे आपको फुलफिलनेस अधिक जल्दी आ जाएगी और आप उसमें फुलफिलनेस भी आपको आ जाएगी और वहां पे आप इंटेक भी आप कैलोरी का कम कर पाएंगे। तो इस प्रकार मैनेज कर सकते हैं। तो मेरा टॉपिक यहीं तक था। Over to ma'am, thank you.
Thank you.